नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मखाने के कटलेट। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी ये हैं कटलेट। अगर इस तरह आप बनाएंगे ना, एकदम कुरकुरा, एकदम क्रिस्पी ये मखाने के कटलेट। तो ज़्यादा बातचीत ना करते हुए हम आपको मखाने के कटलेट बनाना सिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मखाना लेंगे। तो वेट की अगर मैं बात करूँ तो मैंने यहाँ पर मखाना 50 ग्राम लिया हूँ। इसके बाद हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और ग्राइंडिंग जार में ऐड करके तो इसका बन जाएगा, पाउडर बन जाएगा। ये देखिए मखाने का इतना ददरा होना चाहिए दोस्तों। और उसके बाद इसको हम रखते हैं साइड में और अब हम चलेंगे कटलेट का डो बनाने के लिए। तो मैं यहाँ पर एक कढ़ाई ले लिया है। इस कढ़ाई में मैं यहाँ पर दो चम्मच छोटे चम्मच से ऐड करूँगा सरसों का तेल। जब तेल यहाँ पर गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा ऐड करने के बाद आधा चम्मच यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। अब इसको हम चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि लहसुन अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो जब इसका कच्चापन निकल जाए लहसुन अदरक का, उसके बाद हम यहाँ पर एक प्याज चॉप करके ऐड कर देंगे। और अब हम प्याज को भी सॉफ्ट करना है दोस्तों, ऐसे ही हमें मिक्स करना है अच्छी तरह से। तो कुछ देर के बाद, मतलब एक से दो मिनट के बाद हमारी प्याज यहाँ पर सॉफ्ट हो गई है। और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधा चम्मच तीखा करने के लिए लाल मिर्च पाउडर। और इसी के साथ मैं यहाँ पर आधा चम्मच ऐड करूँगा गरम मसाला। और इसी के साथ मैं यहाँ पर वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करूँगा। और इन मसालों को पहले मैं अच्छे से भून लूँगा प्याज के साथ। तो यहाँ पर हमारी मसाले अच्छे से भून गए हैं और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। इसके बाद हम यहाँ पर रोस्टेड मूंगफली के दाने ऐड करेंगे, ये तीन चम्मच हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ पर चार बॉईल किए हुए आलू को इस तरह मैंने फोड़ के ले रहा हूँ, ये देखिए ऐड कर देंगे इसको भी। और उसके बाद मैं यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में जो मैंने पीसा था मखाने, उसको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अब हमें चम्मच की सहायता से इनको अच्छे से मिक्स करना है। दो से तीन मिनट तक हमें इस डो को अच्छे से भूनना है। जब तक इसमें खुशबू नहीं आती है तब तक हमें ऐसे ही मिक्स करना है दोस्तों।
और इस डो को खट्टा सा फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर ऐड करूँगा आमचूर पाउडर आधा चम्मच। और इसी के साथ मैं यहाँ पर फ्रेशनेस के लिए हरी धनिया की पत्तियाँ ऐड करूँगा और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दूँगा। अब हमें क्या करना है, इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आमचूर पड़ गया है, अगर आमचूर नहीं है तो आप नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अच्छे से यह डो तैयार हो गया है, इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इसके बाद हम कॉर्नफ्लोर का घोल तैयार करेंगे और तीन चम्मच हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर ऐड कर देंगे। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो घोल है वो थोड़ा सा ठीक रहे। जब ठीक रहेगा ना तो हमारे cutlet जब हम डालेंगे फ्राई करने के लिए वो फटेंगे नहीं। तो इस तरह हमें ठीक रखना है इस घोल को। तो घोल को हम रखते हैं साइड में। अब हम आ जाते हैं अपना डो की तरफ। तो डो ठंडा हो गया है और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए ताकि डो जो है वो हाथों में चिपकेगा नहीं। फिर हम थोड़ा सा डो लेंगे और इस तरह मुट्ठी दबा दबा कर उस डो को हम शेप देंगे, लंबा शेप देंगे, मतलब सिलेंडर आकार का हम शेप दे देंगे और ये हो जाएगा हमारा cutlet बनके रेडी। इसी प्रोसेस से हमें क्या है, सारे यहाँ पर cutlet बना लेना है दोस्तों। cutlet बनाने में बहुत ही इजी है दोस्तों ये। और मैं अब आपको दिखा देता हूँ कि मैंने यहाँ पर सारे यहाँ पर cutlet बना लिए हैं। और अब हम चलेंगे घोल की तरफ। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों जो मैंने घोल बनाकर रखा था, इस घोल में हम यहाँ पर एक cutlet डुबो देंगे अच्छी तरह से। और फिर उसके बाद हम जो नीचे रखे हैं वो है ब्रेड क्रम्ब। तो ब्रेड को मैं यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में डाल करके उसका एकदम चूरा बना लिया हूँ। चूरा बनाने से क्या है कि जो cutlet को हम लपेट रहे हैं ना चूरा में, तो cutlet बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे दोस्तों। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमें यहाँ पर कोटिंग करना है ब्रेड क्रम्ब का। ये देखिए बहुत ही एकदम कुरकुरा cutlet बनेगा। तो इसी प्रोसेस से हमें यहाँ पर सारे सारे cutlet को कोटिंग करके रख लेना है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर मैं सारे cutlet को कोटिंग कर लिया है और अब हम चलेंगे फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर पहले से ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। जब यहाँ पर ऑयल गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर cutlet सावधानीपूर्वक ऐड करेंगे ऑयल में। तो एक मिनट तक हमें यहाँ पर छूना नहीं है। फिर उसके बाद चम्मच से इस तरह में अलट पलट करके इन्हें हमें फ्राई करना है दोस्तों।
जब यहाँ पर हमारे एकदम से गोल्डन कलर के कटलेट हो जाएं तब हमें एक छन्नी लेना है और ये देखिए एकदम गोल्डन कलर के हमारे मखाना के कटलेट बन के रेडी हो गए हैं। इन्हें हमें बाहर निकाल लेना है। तो इस तरह छन्नी लीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो कढ़ाई में गिर जाए। तो बहुत ही स्वादिष्ट हमारे यहाँ पर मखाने के कटलेट फ्राई होके रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही एकदम क्रिस्पी मखाना के कटलेट बन के रेडी हो गए हैं। अगर ये मखाना के कटलेट का वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।